Hello friends, welcome back to Chatora delicious food. और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Potato Cheese Ball, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है और बच्चों का तो बहुत ही फेवरेट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेल्टेड माउथ Cheese Ball. तो उसके लिए इंग्रेडिएंट हमको चाहिए। तो हमने यहाँ पर दो आलू लिए हैं उबले हुए। अब हम इन आलू को ग्रेट करेंगे। आप चाहें तो मैशर के हेल्प से मैश भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल स्मूथ रहे। आलू हमने ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा जो चीज़। अब जो चीज़ है वो आप mozzarella चीज़ भी ले सकते हैं और आप क्यूब भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम ग्रेट कर रहे हैं चीज़ को। और चीज़ ग्रेट होने के बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ और अलग से ग्रेट करेंगे, क्योंकि हम फिलिंग में भी चीज़ का यूज़ करने वाले हैं। तो अभी हमारा ये बॉयल आलू और चीज़ रेडी है। अब इसमें ऐड करेंगे दो tbsp chopped onion. हमने यहाँ पे कांदा डाल दिया है। अब हम काली मिर्च डालेंगे इसमें आधी चम्मच, आधी चम्मच origano. आपके पास अगर पिज़्ज़ा का पैकेट है वो भी डाल सकते हैं। Chilli flakes. और यहाँ पर हम नमक, आपको ध्यान रखना है कि नमक हमको ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि चीज़ में भी नमक पड़ता है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डालेंगे और अब हम फाइनली इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। यहाँ पे हमने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया है। इससे ये हमारी जो Cheese Ball है ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनेगी। अब हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चाहें तो इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही टेस्टी लगता है ये। और देखिए हमारा ये मिक्सचर रेडी हो चुका है। बस इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमको रखनी है। अब हम स्लरी बनाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर हमने दो छोटे चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच मैदा। अच्छी तरह से मैदा को हम मिक्स कर लेंगे और एक स्लरी बनाएंगे। तो उसके लिए हम ऐड करेंगे इसमें पानी। थोड़ा-थोड़ा हम पानी इसमें मिक्स करते जाएंगे और एक हमको इस तरह की स्लरी बना के तैयार करना है। देखिए हमको इतना ही पानी डालना है कि इस तरह की कंसिस्टेंसी हमको दिखे। अब हमने यहाँ पे लिए हैं चार ब्रेड, जिसको मैंने मिक्सचर में ग्राइंड कर लिया है, तो crumbs बन गए हैं। अब हम लेंगे थोड़ा सा पोर्शन एक आलू का और मिक्सचर को हम आलू के टिक्के का शेप देंगे और बीच में थोड़ा सा गैप करेंगे और उसमें हम डालेंगे हमने जो चीज़ ग्रेट करके रखे थे वो हम इसके अंदर डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा चीज़ी टेस्ट आएगा जब हम इसे खाएंगे। ध्यान रखें चारों तरफ से इसको अच्छी तरह से हम कवर करेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट टिप है। अगर आप चीज़ को अच्छी तरह से कवर नहीं करेंगे तो फ्राई करते समय Cheese Ball से बाहर आ सकता है। इस तरह आप आलू और चीज़ की बॉल तैयार करें। तो देखिए कितनी अच्छी बॉल तैयार हो चुकी। अब हम इसको स्लरी में डिप करेंगे और जो हमने ब्रेड के crumbs बनाए थे मिक्सचर में पीस कर, उनको हम कोट करेंगे इस तरह से।
बॉल हमने कोट कर ली है और बस इसी तरह से हमको सारी ये Cheese ball तैयार करनी है। आप चाहें तो इसको एक घंटे के लिए फ्रीज़र में भी रख सकते हैं, जिससे कि और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो अब हम इसको फ्राई करेंगे। यहाँ पर हमने मीडियम फ्लेम रखा है और हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम Cheese ball एक करके डीप फ्राई करेंगे। सभी बॉल्स को हल्के हाथों से एक एक करके डालेंगे और हमको जब तक फ्राई करना है तब तक कि गोल्डन कलर आ जाए। इसको हम थोड़ा थोड़ा पलटते जाएंगे। देखिए हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब इस स्टेज पे हम इनको बाहर निकाल लेंगे ऑयल से। तो देखिए हमारी Cheese ball रेडी है। देखिए कितनी टेस्टी और कितनी यमी क्रिस्पी हमारी Cheese ball दिख रही हैं। बस इसी तरह हम हमारा जो दूसरा बैच है वो भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए रेडी है बहुत ही टेस्टी आलू Cheese ball. आप ज़रूर बनाइए इन विंटर में और एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, bell icon बटन भी प्रेस कीजिए, जिससे मैं जब नई video अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं एक नई video के साथ। Thank you so much for watching my channel.